तो अगले वीडियो में हमने एक से बीस तक की गिनती की पढ़ाई की और अब इस वीडियो में हम आगे की पढ़ाई करेंगे। तो यहाँ पे अंक में लिखना है पहले और उसको बाद में शब्दों में लिखना है। तो दो और एक हुआ इक्कीस, फिर दो और दो तो हुआ बाईस, फिर तेईस, तो इसको अंक में ऐसे लिखते हैं और शब्द में ऐसे लिखते हैं। फिर चौबीस, फिर पच्चीस, फिर छब्बीस, फिर सत्ताईस, फिर अट्ठाईस, फिर उनतीस, फिर तीस, इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस। तो इस तरह से इनको अंक में ऐसे लिखते हैं और शब्द में ऐसे लिखते हैं। फिर छत्तीस, फिर सैंतीस, फिर अड़तीस, फिर उनचालीस, फिर चालीस, इकतालीस, बयालीस, तैंतालीस, चवालीस, पैंतालीस, छियालीस, सैंतालीस, अड़तालीस, उनचास और पचास। तो इस तरह से अगले वीडियो में हमने एक से लेकर बीस तक की गिनती की पढ़ाई की और इस वीडियो में हमने इक्कीस से लेकर पचास तक के गिनती की पढ़ाई की। तो उसको आपको जो है पहले इस तरह से अंक में लिखना है और उसके बाद शब्द में लिखना है। तो ये जो गिनती है इक्कीस से लेकर पचास तक की, तो वो आपको आपके हिंदी की नोटबुक में ग्रामर वाले पार्ट में लिखनी है और याद भी करनी है।